पहला क्वेश्चन है, अपने विद्यालय की किसी मनोरंजक घटना का वर्णन करते हुए मित्र को लिखा गया पत्र किस कोटि के अंतर्गत आएगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वैयक्तिक। इसका सही जवाब हो जाएगा वैयक्तिक पत्र के अंतर्गत आएगा। दोस्तों ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा और वैयक्तिक पत्र को अनौपचारिक पत्र भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेकंड, हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतः कब से माना जाता है? तो हिंदी साहित्य का आधुनिक काल 1850 ईस्वी से माना जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा 1850 ईस्वी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित विकल्पों में से एक वचन शब्द कौन सा है? तो आपको दोस्तों बताना है दिए गए ऑप्शंस में से एक वचन शब्द कौन सा है। दोस्तों नदी एक वचन शब्द है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, जिसका बहुवचन नदियां बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, कंठ तालव्य कौन सा है? दोस्तों आपको बताना है कंठ तालव्य इनमें से कौन सा है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ए और ऐ, कंठ तालव्य है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, शुद्ध शब्द छांटिए। दिए गए ऑप्शंस में से शुद्ध शब्द का चयन करना है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कृतघ्न, शुद्ध लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो शुद्ध वर्तनी का चयन करना है दोस्तों, इनमें से कौन सी वर्तनी शुद्ध लिखी गई है, लिखी हुई है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी अतिशयोक्ति, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अतिशयोक्त शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, शेष सभी शब्द जो हैं अशुद्ध दिए गए हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, तथापि शब्द का संधि विच्छेद है। तो तथापि शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? तथा तथापि का संधि विच्छेद तथा प्लस अपि है और इसमें दीर्घ स्वर संधि है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तथा प्लस अपि बराबर होता है तथापि। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, उज्ज्वल का संधि विच्छेद है। तो उज्ज्वल का सही संधि विच्छेद बताना है दोस्तों यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, उज्ज्वल का सही संधि विच्छेद होता है उत प्लस ज्वल बराबर होता है उत्ज्वल, इसमें व्यंजन संधि है दोस्तों। इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन की यदि हम बात करें तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, उत प्लस ज्वल बराबर उज्ज्वल होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, बैलगाड़ी शब्द में समास है। तो दोस्तों आपको बताना है कि बैलगाड़ी शब्द में कौन सा समास होता है। तो बैलगाड़ी शब्द में करण तत्पुरुष समास है, जिसका विग्रह बैल के लिए गाड़ी। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? तो द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है दोस्तों यहाँ पे? तो द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, या समास और या अथवा से संयोजक शब्दों के लोप देने से बनता है, जैसे अन्न जल, अन्न और जल। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों पद प्रधान होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, दूर उपसर्ग से बना शब्द इनमें से कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, दूर उपसर्ग से बना शब्द दुर्दशा है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दुर्दशा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इनमें से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? आपको बताना है दोस्तों, इनमें से कौन सा शब्द है जिसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, उपसर्ग रहित है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुरेश, इसका सही जवाब है। सुरेश संज्ञा व मूल शब्द है, जबकि अत्यधिक विदेश तथा सुयोग शब्दों में अति, वी तथा सु उपसर्ग जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कृत प्रत्यय लगता है। तो दोस्तों कृत प्रत्यय कहाँ लगता है आपको बताना है। ऑप्शन ए है क्रिया के अंत में, ऑप्शन बी है संज्ञा के अंत में, ऑप्शन सी है सर्वनाम के अंत में, ऑप्शन डी है विशेषण के अंत में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, जो कृत प्रत्यय होता है वो क्रिया के अंत में लगता है, ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो तत्सम शब्द का चयन करना है दोस्तों, आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आम्र, इसका सही जवाब हो जाएगा। जो आम्र तत्सम शब्द है इसका तद्भव आम है, दूध तद्भव शब्द है इसका तत्सम दुग्ध है, खिड़की देशज है शब्द है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर बताना है आपको। तो तत्सम शब्द किंचित का तद्भव कुछ होता है, जबकि थोड़ा तद्भव शब्द है जिसका तत्सम स्तोक होता है। तो दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कुछ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, चाक शब्द का तत्सम रूप है। तो दोस्तों आपको बताना है चाक शब्द का तत्सम रूप इनमें से कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, चाक शब्द का तत्सम रूप चक्र होता है और चकवा तद्भव शब्द है जिसका तत्सम चक्रवाक होता है, ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, चाक शब्द का तत्सम रूप चक्र होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70, तद्भव शब्द है। तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से तद्भव शब्द कौन सा है। तो मनई जो है आपका तद्भव शब्द है और इसका तत्सम मानव होता है, जबकि तद्भव शब्द मानुष का तत्सम मनुष्य होता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, मनई तद्भव शब्द है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 18, जातिवाचक संज्ञा नहीं है। तो दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत नहीं आता है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी पुस्तक, इसका सही जवाब है। शैशव भाववाचक संज्ञा है दोस्तों, लोहा द्रव्यवाचक संज्ञा है और लकड़ी भी द्रव्यवाचक संज्ञा है और पुस्तक जातिवाचक संज्ञा है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है, बड़े बड़ाई ना करे बड़ो ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मेरो मोल। रहीम, रहीम द्वारा लिखित इस पंक्ति में बड़े शब्द का प्रयोग जिस रूप में हुआ है वह है, आपको बताना है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी संज्ञा, सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, वह बहुत अच्छा लड़का है में वह कौन सा सर्वनाम है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा वह बहुत अच्छा लड़का है में वह निश्चयवाचक सर्वनाम है। जिस सर्वनाम से किसी वस्तु का निश्चय बोध होता है उसे निश्चय सर्वनाम कहते हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे यह और वह। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए निश्चयवाचक। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 21, कबीर कल बहुत सुंदर दिख रहा था, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी विशेषण है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, बालक इस पुस्तकालय में पढ़ रहा है, वाक्य में क्रिया है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सकर्मक क्रिया है। बालक इस पुस्तकालय में पढ़ रहा है, वाक्य में सकर्मक क्रिया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से अव्यय है। दोस्तों आपको बताना है निम्नलिखित में से अव्यय है, कौन सा शब्द अव्यय है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तथा जो है अव्यय शब्द है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, अथवा व्याकरण की दृष्टि है। तो अथवा व्याकरण की दृष्टि से क्या है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अव्यय है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, अमृत का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अमृत का पर्यायवाची आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पीयूष। अमृत का पर्यायवाची पीयूष होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, कौन सा शब्द चतुर का पर्यायवाची है? तो चतुर का पर्यायवाची आपको बताना है दोस्तों, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, नागर जो है वो चतुर का पर्यायवाची है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27, अल्पज्ञ का विलोम शब्द है। तो अल्पज्ञ का विलोम शब्द आपको बताना है दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अल्पज्ञ का विलोम बहुज्ञ होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, प्रवर का विलोम शब्द है। तो प्रवर का विलोम शब्द इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो प्रवर का विलोम अवर होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, रामायण और महाभारत का समय हो गया पर ये ग्रंथ अभी तक नहीं तक नए हैं। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी कालातीत। रामायण और महाभारत का समय कालातीत हो गया पर ये ग्रंथ अभी तक नए हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को क्या कर रहना चाहिए? तो देश रक्षा के लिए प्रत्येक व्यक्ति को उद्यत रहना चाहिए। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान वाक्यांश के लिए उचित शब्द होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अंतरिक्ष। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, वन में लगने वाली आग वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे दावाग्नि। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए एक सही लोकोक्ति है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी ऊंची दुकान फीका पकवान। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 34, दूध का दूध और पानी का पानी करना मुहावरे का अर्थ है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए उचित निर्णय करना, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दूध का दूध और पानी का पानी करना होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, आंख का अंधा नाम नयन सुख, लोकोक्ति का सही अर्थ चुने। तो आंख का अंधा नाम नयन सुख, लोकोक्ति का सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन बी गुण के विरुद्ध नाम होना ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, पिता ने समझाया कि सदा सत्य बोलना चाहिए, यह वाक्य उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मिश्र वाक्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, शुद्ध वाक्य पहचानिए। दिए गए ऑप्शंस में दोस्तों आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है। ऑप्शन ए है मेरी पांच बहनें और एक भाई है, ऑप्शन बी है मेरी पांच बहनें और एक भाई है, और ऑप्शन सी है मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, ऑप्शन डी है मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं। तो दिए गए ऑप्शंस का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, मेर, मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, शुद्ध वाक्य दिया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, मैं खाता हूँ कर्मवाच्य का रूप होगा। मैं खाता हूँ कर्मवाच्य का रूप इनमें से कौन सा होगा दोस्तों? राइट आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी, मुझे, मुझसे खाया जाता है, मुझसे खाया जाता है, यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वह मुझसे अलग रहता है, रेखांकित शब्द के आधार पर बताइए कि यहाँ कौन सा कारक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अपादान कारक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सप्ताह में सात दिन होते हैं, प्रस्तुत वाक्य में दिन शब्द है, तो दिन शब्द किस प्रकार का है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पुल्लिंग है, दिन शब्द पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, स्त्री शब्द का बहुवचन बताइए। तो स्त्री शब्द का दोस्तों बहुवचन क्या बनेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, स्त्री शब्द का बहुवचन स्त्रियां बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, सीता सो रही थी वाक्य का काल है। तो दोस्तों आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, अपूर्ण भूतकाल है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, रिस्की गाय बहुत दूध देती है, वाक्य में रेखांकित शब्द किस विशेषण का उदाहरण है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, परिमाण बोधक इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, अशुद्ध शब्द है, तो अशुद्ध शब्द का चयन करना है दोस्तों, इनमें से कौन सा अशुद्ध, अशुद्ध शब्द दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संकट, अशुद्ध शब्द है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा कौन सी है? तो हिंदी को विकास प्रदान करने वाली इनमें से कौन सी भाषा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अपभ्रंश भाषा है। हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा अपभ्रंश है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत आने वाली भाषा नहीं है। तो इनमें से कौन सी भाषा है जो शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत नहीं आती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिंधी जो है शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत आने वाली भाषा नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, फ्रेश ब्लड का उचित शाब्दिक अर्थ है। तो दोस्तों आपको इसका राइट आंसर देना है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी नया खून, ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, हमारा सर्वोपरि कर्तव्य है देश की सेवा करना, निम्न वाक्य के सही अंग्रेजी अनुवाद का चयन कीजिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा option C, our foremost duty is to serve the country. अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 49, एकल का विलोम शब्द है। तो एकल का विलोम शब्द दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी है, बहुल होता है, एकल का विलोम बहुल होता है। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट का, क्वेश्चन नंबर 50, गज बदन का पर्यायवाची है। तो गज, गज बदन का पर्यायवाची दोस्तों आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गणपति होता है। गज बदन का पर्यायवाची गणपति होता है दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।